हम टॉर्च की रोशनी दर्पण पर डालेंगे। बहुत मात्रा में प्रकाश परावर्तित होगा। इस दीवार पर क्या परिणाम होगा? थोड़ा सा प्रकाश ही परावर्तित होगा, बचा हुआ प्रकाश दीवार सोख लेगी। अब मैं ये एल्यूमिनियम की फॉइल लेता हूं। क्या ये दीवार के जैसा बर्ताव करेगी? वो दीवार से ज्यादा प्रकाश और दर्पण से कम प्रकाश परावर्तित करेगी? वस्तु ने परावर्तित किए हुए प्रकाश की मात्रा और प्रकाश कैसे परावर्तित हुआ है, ये सब पृष्ठभाग की चिकनाई और बनावट पर निर्भर करता है। जब पृष्ठभाग की खामियां आपतित किरण के वेवलेंथ के मुकाबले में छोटी होती है, जैसे कि दर्पण, तब वास्तव में पूर्ण प्रकाश समान प्रमाण में परावर्तित होता है। किंतु सत्य जगत में बहुत वस्तुओं का पृष्ठभाग अनियमित होता है। वो प्रसारित परावर्तन करते हैं, जिससे आपतित प्रकाश सभी दिशाओं में परावर्तित होता है। अधिकांश चीजें जो हम देखते हैं, जैसे कि लोग, गाड़ियां, घर, प्राणी, पेड़ इत्यादि, स्वयं प्रकाशी नहीं होते हैं, बल्कि वो नैसर्गिक सूर्य प्रकाश को कृत्रिम प्रकाश में परावर्तित करते हैं। अब इस केले का उदाहरण ही ले लो। इस केले का पीला रंग क्यों है? क्योंकि केला पीला रंग छोड़कर सभी रंग का प्रकाश शोषित करता है और केवल पीला प्रकाश परावर्तित करता है। इस पृष्ठ का रंग सफेद क्यों है? ये किसी विशिष्ट रंग का प्रकाश शोषित नहीं करता, बल्कि सारे रंग की तरंग दैर्ध्य को परावर्तित करता है। प्रकाश के परावर्तन को आमतौर पर दो वर्गों में विभाजित किया जाता है। नियमित परावर्तन को, जो प्रकाश चिकने पृष्ठभाग से एक विशिष्ट कोण में परावर्तित होता है, उसे नियमित परावर्तन कहते हैं। प्रसारित परावर्तन या अनियमित परावर्तन उबड़-खाबड़ पृष्ठभाग से होता है, जिसके कारण प्रकाश सभी दिशाओं में परावर्तित होता है। अनियमित परावर्तन के मामले में आपतित समांतर किरण विविध कोणों में परावर्तित होते हैं और समांतर नहीं रहते। टिप्पणी, यहां पर नियमित और अनियमित परावर्तन के लिए चित्र बनाओ। हमारी रोजमर्रा की जिंदगी में नियमित परावर्तन से ज्यादा हमें अनियमित परावर्तन का अनुभव करना पड़ता है। जब प्रकाश किरण दीवार, लकड़ी, पेड़ का पत्ता, लेदर का टुकड़ा, कागज का टुकड़ा, ऊन का भाग ऐसे अनियमित पृष्ठभागों पर आपतित होते हैं, तब अनियमित या प्रसारित परावर्तन होता है। विभाग के विविध हिस्से विविध दिशा में आपतित किरणों का परावर्तन करते हैं।
नियमित और प्रसारित परावर्तन के अंतर को दृष्टिगत करने के लिए दो बहुत ही अलग पृष्ठभाग लीजिए। जब प्लेन एल्यूमिनियम फॉइल पर प्रकाश आपतित होता है, तब वो आपतित कोण के समान कोण में ही परावर्तित होता है। यदि यही फॉइल मसल दी जाए और उसका पृष्ठभाग उबड़-खाबड़ किया जाए तो प्रकाश सभी दिशाओं में परावर्तित होगा। नियमित और अनियमित परावर्तन के अंतर का प्रयोग छायाचित्रण के क्षेत्र में भी किया जाता है। शांत पानी छायाचित्र के विषय वस्तु से नियमित परावर्तन प्रदान करता है। वस्तु से प्रकाश सीधे लेंस में जा सकता है या फिर वो लंबा मार्ग लेकर पानी से परावर्तित होकर लेंस तक जा सकता है, जबकि पानी से परावर्तित होने वाला प्रकाश नियमित परावर्तन का अनुभव करता है। इसलिए आपतित किरण प्रसारित होने के बजाय केंद्रित रहते हैं, इसलिए प्रकाश कैमरा के लेंस तक पहुँचने के लिए और प्रतिमा तैयार होने के लिए कार्यक्षम रहता है, जो वस्तु की सटीक प्रतिकृति होती है। पॉलिश की गई धातु की गेंद नियमित परावर्तन का सर्वोत्तम उदाहरण है, जबकि ये रबर बॉल प्रसारित अथवा नियमित परावर्तन का उदाहरण है। शायद नियमित परावर्तन का सर्वोत्तम उदाहरण हमारे घर का दर्पण हो सकता है। बहुत से लोग घंटों तक इसके सामने अपने रूप को देखते रहते हैं। दर्पण का चिकना परावर्तीय पृष्ठभाग काल्पनिक प्रतिमा दिखाता है, जो परावर्तित होने वाले प्रकाश किरण आँखों में जाने के कारण बनती है।